मैं आशा चोग 64 years old डूरिंग कोविट टाइम जब मैंने सेकिंड रू लिया वैक्सिनेशन उसके बाद में कोई फीवर रहने लग गया राउंड बड़ा लो ग्रेट था राउंड 99.123 उस तेम डॉक्टर्स अवेलेवल नहीं थे तो ओनलाइनी कंसल्डेशन ली तो सबने य के इंजेक्शन के साइड इफेक्ट्स हैं करते करते सिक्स मंस निकल गए उसके बाद मेरे सर में छोटी सी लंप हो गया चोटा साइक तो वो तब तक डॉक्टर्स भी अवेलेबल थे एक नर्सिंग ओम में मैंने वहां जाके दिखाया तो उन्होंने बोला इससे कुछ नी ह चुछ नी करो छोड़ दो इसको ठोड़ा बड़ा हुआ फिर एक सर्जं के आज गये उन्होंने बोला अभी तो थोड़ा सीजन रही शीजन है तो आप थोड़ा वेट करिये उसके बाद इसको अगर आपको डूबल करते हैं तो आप निकल वा दिजिए ठीक है करते हैं करत से उनको डाउट हुआ उन्होंने नेक्स टे बोला कि आप MRI करा एंगा उन्होंने दो तीन होस्पिटल सजेस्ट करें तो हमें यह नियरेस्ट यही लगा और डॉक्ट साब के बारे में इतने पॉजिटिव उन्होंने व्यूज दिये डॉक्टर प्यूश के बारे में तो हम लोग सीधा मनीपल हॉस्पिटल आगे डॉक्टर प्यूश के कंसल्ट करा उनसे बात करके याधी टेंशन खतम होगी मुझे बेसिकली लिंफोमा था नौन होच्किन्स लिंफोमा तो डॉक्ट साब ने बहुत अच्छे से बात करी और स मेरी उसके बाद ठीक है अभी बीच-बीच में सारे टेस्ट वगएरा कराने पड़ते हैं लेकिन अभी मेरा सब ठीक चल रहा है रिपोर्ट सभी तक सब ठीक हैं अभी लास्ट मेरा डिसेंबर में पैट सीटी हुआ है उसमें भी अभी ठीक हैं टॉक्ट सब से टाइम टू सब्सक्राइब रहा और अक्टूबर में ट्रीट्मेंट मेंने स्टार्ट करा था मार्च में मेरा क्लियर हो गया सब अभी तक तो सब अच्छा ही है आगे गौड नोस